हाय गाइस, सबका स्वागत है TheNutriGurl चैनल पे। मेरा नाम है निताशा सिंह और फाइनली Apple ने अपने चार आईफोन लॉन्च कर दिए हैं जिनसे हमारे खर्चे वाले दिन स्टार्ट हो गए हैं। आपको यहाँ पे आईफोन के चार फोन मिलेंगे जिसमें है हमारा iPhone 13 mini, 13, 13 pro and pro max. जिसमें अच्छी बात यह है कि इस बार प्राइस और बढ़ाया नहीं गया है, जो सेम प्राइस था हमारे आईफोन 12 सीरीज का उसी प्राइस में आपको यहाँ पे ये डिवाइसेस मिलेंगे। हालांकि हमेशा की तरह इंडिया में प्राइसेस हमारे ज़्यादा ही है, मतलब बाहर की कंट्री से अगर मैं यूएस के साथ कंपेयर करूं तो हमारा जो iPhone 13 Pro है उसका प्राइस है थाउजेंड डॉलर, क्योंकि अगर हम इंडिया में आज के डेट पे देखें तो अप्रॉक्सीमेटली सेवेंटी सिक्स थाउजेंड के आसपास आपको प्राइस मिलता है, लेकिन हम हमें पे करना पड़ेगा इंडियंस को स्पेशली एक लाख बीस हज़ार। सो आपको यहाँ पे ये प्राइस मिल रहा है। लेकिन इस बार देखा जाए जो आईफोन लेने का जो मज़ा होता है वो हमें वो वाला मज़ा देखने को नहीं मिल रहा है। मतलब थोड़ा सा मैं डिसअपॉइंटेड हूँ क्योंकि Apple ने अपने लुक के ऊपर कोई ज़्यादा काम नहीं किया। जनरली क्या होता है हमारे इंडिया में तो ये चीज़ नॉर्मल है कि जब भी आईफोन किसी ने लेना होता है वो शो ऑफ के लिए लेते हैं, वो लेते हैं कि स्टाइल स्टेटमेंट है डिवाइस की, भाई आपके भाई ने एक लेटेस्ट डिवाइस पकड़ा है, कॉस्टली डिवाइस पकड़ा हुआ है, दूर से पता चल जाना चाहिए। अब यहाँ पे जो हमारी लुक आई है Iphone 13 Series की, इसके अंदर आपको डिफरेंस ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा। मतलब जैसी हमारी 12 सीरीज़ है वैसी आपको यहाँ पे 13 सीरीज़ मिल रही है। हालांकि थोड़ा सा जो डिफरेंस है वो है हमारे यहाँ पे जो iPhone 13 और 13 mini है उसके जो बैक के कैमराज हैं उनकी पोजीशन थोड़ी सी चेंज कर दी गई है। मतलब पहले वर्टिकल थे, अब हमारे हल्के से डायगोनल हो गए हैं। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि पता चले कि आपने नया वाला लेटेस्ट आईफोन पकड़ा है तो उसके लिए आपको जो इनका नया कलर आया है वो ही लेना पड़ेगा। मतलब ये तो जबरदस्ती वाली बात हो गई है। हालांकि ये जो हमारा डिजाइन था वो इतना कंफर्टेबल भी नहीं था, मतलब बॉक्सी लुक है और आईफोन 12 Pro Max जैसे मैंने काफी टाइम यूज किया है उसके अंदर काफी बड़ा सा हो जाता है डिवाइस हमारा, थिक डिवाइस है और उसके बाद बॉक्सी लुक होने की वजह से आपकी पूरी तरह ग्रिप में नहीं आता डिवाइस। तो वही चीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, मतलब ज़्यादा देर होल्ड करना हो तो इतना कंफर्टेबल नहीं लगता डिवाइस। हालांकि जो हमारे छोटे वाले साइज के डिवाइसेस हैं, 12 Pro हो गया हमारा या फिर मिनी हो गया, वो पूरी तरह आपके हाथ में आ जाते हैं, ये चीज़ तो बढ़िया रहती है। बड़ा वाला अगर आप लेंगे तो उसके अंदर आपको इतना कंफर्टेबल नहीं लगेगा डिवाइस। इसके अलावा अच्छी चीज़ ये है कि आपको I P sixty eight dust and water resistant rating मिल जाती है। और बढ़िया चीज़ ये है जिस पे काम किया गया है कि जो हमारा iPhone 13 और 13 mini है इस पे भी जो हमारी I P sixty rating है वो 6 मीटर तक टेस्टेड है। पहले हमारी कम होती थी लेकिन इस बार स्टैंडर्ड चारों में हमारा सेम आ रहा है। इसके अलावा हालांकि डिस्प्ले के अंदर भी काम किया गया, आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाता है, लेकिन जो नॉच है जो कि मुझे लगता है बहुत सारे लोग प्रे कर रहे होंगे कि प्लीज Apple इस बार नॉच हटा दे, तो वो नहीं हटी है, बस 20% रिड्यूस कर दी गई है। अब 20% से ऐसा कोई खासा फायदा आपको नहीं होगा। मतलब आज की डेट में अगर मैं बाकी डिवाइसेस के साथ कंपेयर करूं तो यहाँ पे हमें ऑल डिस्प्ले वाले डिवाइसेस मिलते हैं जिसके अंदर आपको भी एक छोटा सा पंच होल मिलता है। तो उस हिसाब से अगर 50% यूज करते तो भी शायद ज़्यादा फायदा नहीं होता, 20% में तो मुझे ज़्यादा फायदा लगा नहीं है। इसके अलावा ब्राइटनेस को थोड़ा और इंप्रूव करा गया, आपको डिवाइसेस के अंदर ज़्यादा ब्राइटनेस बढ़िया वाली मिलेगी। इसके अलावा बात करूँ अगर मैं स्टोरेज के बारे में, तो यहाँ पे डिवाइसेस के अंदर जो पहले एक दिक्कत होती थी कि Apple का जो बेस वेरिएंट होता था वो हमारे सिक्सटी फोर जी बी के होते थे, यहाँ पे उसको इम्प्रूव कर दिया गया है। इन चारों डिवाइसेस के अंदर आपको जो बेस वेरिएंट है वो मिनिमम मतलब स्टैंडर्ड हो गया वन ट्वेंटी एट जी बी तो मिलेगा ही मिलेगा। सो ये चीज़ मुझे बढ़िया लगी। हालांकि अच्छी चीज़ ये भी है जो 13 Pro 13 Pro Max है उसके अंदर आपको हाईएस्ट जो है वो वन टीबी तक स्पेस भी मिल जाती है। सो बढ़िया हो गया। लेकिन जो प्रो मैक्स होगा वन टीबी वाला वो एक लाख अस्सी हज़ार तक चला जाएगा। सो मैंने जो पहले लिया था आईफोन 12 Pro Max का बड़ा वाला वेरिएंट वो मेरे को एक लाख साठ हज़ार का पड़ा था, तो अब आपको ये 13 Pro Max पड़ेगा एक लाख अस्सी हज़ार का, तो अच्छा खासा खर्चा आपका होने वाला है। इसके अलावा बैटरी के अंदर भी आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिल रही है, मतलब कितनी एम एच की बैटरी मिल रही है ये तो Apple हमें नहीं बताता, लेकिन अगर मैं बात करूं बैटरी परफॉर्मेंस की, बैटरी बैकअप की, तो यहाँ पे भी आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिल रही है। मतलब आईफोन 13 और 13 Pro Max जो है वो हमारा ढाई घंटे ज्यादा आपको बैटरी बैकअप देंगे लास्ट सीरीज से, और उसके बाद जो हमारा Iphone 13 Pro और उसके साथ 13 mini है वो डेढ़ घंटा ज्यादा बैटरी बैकअप देंगे। अब एक्चुअल में अगर हम देखें जो 12 mini था हमारा, उस पर बहुत सारे लोगों की कंप्लेंट थी कि बैटरी बैकअप हमारा बहुत ही ज्यादा कम है। मतलब मैंने भी जब इसका Review किया था, मैंने इसका जब टेस्टिंग करी थी, तो मेरे को भी ये चीज़ देखने को मिली थी। तो उस हिसाब से बढ़िया है कि अब आपको थोड़ा बैटरी बैकअप ज्यादा मिल जाएगा। इसके अलावा हमारे जो परफॉर्मेंस है उसके अंदर भी आपको इंप्रूवमेंट यहाँ पे देखने को मिलता है। मतलब आपको ए फिफ्टीन बायोनिक चिपसेट मिल जाता है जिसके अंदर जीपीयू सीपीयू में दोनों में Apple ने तो क्लेम किया है कि अभी जो हमारी जितने भी फ्लैगशिप है उनसे काफ़ी ज़्यादा बढ़ के आपको यहाँ पे परफॉर्मेंस मिलने वाली है। तो उस हिसाब से हम तो चेक ही कर लेंगे जब डिवाइस हमारा आता है, टेस्ट करके मैं आपको बताऊंगी कि एक्चुअल में कितनी परफॉर्मेंस हमारी बेटर होती है और क्या हमें रिजल्ट मिलते हैं। अब इसके बाद बात करूं अगर मैं कैमरास के बारे में, तो यहाँ पे भी आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिल रही है। मतलब सबसे पहले जो हमारे मेगापिक्सल हैं उसके अंदर तो कोई इंप्रूवमेंट नहीं है, आपको चारों डिवाइसेस के अंदर सारे कैमरास फ्रंट एंड बैक सारे कैमरास बारह मेगापिक्सल के ही मिलते हैं। लेकिन यहाँ पे इंप्रूवमेंट करी गई है जिसमें सबसे पहले अगर मैं आपको सेटअप बताऊं हमारे आईफोन 13 और 13 mini का, तो इसके अंदर आपको यहाँ पे अल्ट्रा वाइड और हमारा वाइड एंगल मिल जाता है जिसके अंदर आपको एपर्चर साइज ज़्यादा मिल जाता है, जिससे कि आपकी लो लाइट परफॉर्मेंस पिक्स की काफ़ी बेटर निकल के आएगी। उसके साथ जो हमारा sensor shift optical image stabiliser था, जो कि, कि 12 सीरीज में अगर मैं बात करूँ तो सिर्फ मैक्स में ही हमें देखने को मिला था, मतलब प्रो में भी हमें नहीं मिली थी ये चीज़, लेकिन आपको यहाँ पे पूरी सीरीज के अंदर यहाँ पे मिल रही है। मतलब स्टैंडर्ड कर दिया है Apple ने कि पूरी सीरीज के अंदर आपको ये चीज़ मिल रही है, तो जिससे कि आपकी जो पिक्स हैं वो काफ़ी बेटर आएंगी, काफ़ी स्मूथ आएंगी।
इसके साथ वीडियोग्राफी के अंदर भी हमें एक नया मोड देखने को मिल रहा है, सिनेमैटिक मोड, जिसके अंदर आपको ब्लरिंग जो मिलेगी वो जैसे हमारी मूवीज होती है वैसा ब्लरिंग इफेक्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इसके साथ ऑटो फोकस शिफ्ट आपको देखने को मिल रहा है, जिसमें आपको बढ़िया इफेक्ट देखने को मिलेगा अपने वीडियोस के अंदर। अब ये भी कैमरा आएगा तभी मैं आपको टेस्ट करके बताऊंगी कि एक्चुअल में कैसा लग रहा है। Apple के क्लेम के हिसाब से तो बहुत ही बढ़िया है। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ 13 pro और 13 Pro Max के बारे में, तो यहाँ पे भी हमारे कैमरा में इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिलती है। तीन कैमरा है हमारे 12 मेगापिक्सल के, जिसके अंदर थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम मिल जाता है, अल्ट्रा वाइड मिल जाता है, जिसके अंदर आपको मैक्रो शॉट लेने की भी यहाँ पे ऑप्शन मिल जाती है, ऑटो फोकस आपको मिलता है, साथ ही हमारा वाइड एंगल मिल जाता है। तो मतलब आपको यहाँ पे देखा जाए तो कैमरा सेटअप काफी तगड़े वाला मिलने वाला है। साथ ही हमारे 12 मेगापिक्सल का आपको सेल्फी कैमरा मिलता है इन चारों डिवाइसेस के अंदर, और उसके अंदर भी आपको सिनेमैटिक मोड में वीडियोग्राफी करने की ऑप्शन मिल जाती है। साथ ही आप फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं 60 फ्रेम्स पर सेकंड पे। सो ओवरऑल देखें तो कैमरा पे भी काम किया गया है, पिक्सल नहीं बढ़ा है हालांकि, और परफॉर्मेंस पे काम किया है, बैटरी पे काम किया है। बस अगर लुक पे भी काम कर लेते तो फिर बंदा मतलब पूरी तरह खुश हो जाता। बहुत सारे लोग होते हैं जिन्होंने इतने सारे फीचर्स को एक्चुअल में यूज नहीं करना होता, लेकिन उनके लिए सबसे पहले ये स्टाइल स्टेटमेंट होता है कि शो करने के लिए तो लेना ही लेना है डिवाइस। सो उस हिसाब से यहाँ पे थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग लगा, इतना मजा नहीं आया। अगर लुक पे थोड़ा सा वर्क करके लेकर आते तो मन एकदम खुश हो जाता। अब इसके बाद अगर मैं बात करूँ प्री बुकिंग की, तो वो हमारी स्टार्ट हो रही है यहाँ पे 17 सितंबर से, और 24 सितंबर से ये डिवाइसेस आपको अवेलेबल हो जाएंगे। तो मेरे हिसाब से आप खरीदना चाहें तो खरीद सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास आईफोन 12 सीरीज है, आप कोई भी फ़ोन यूज़ कर रहे हैं 12 सीरीज़ का, तो मेरे हिसाब से आप इन फ़ोन्स को छोड़ सकते हैं, 13 को स्किप कर सकते हैं। अगर आप 11 सीरीज़ का कोई फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो आप अपग्रेड करेंगे तो कोई इस पर प्रॉब्लम की बात नहीं है, या पहली बार अगर आप आईफोन ले रहे हैं तो आप बिल्कुल ले सकते हैं, क्योंकि डिवाइसेस पे बहुत ज़्यादा काम करके आपको बढ़िया फीचर्स लेकर आया है Apple. लेकिन जो 12 यूज़ कर रहे हैं उनके लिए ऐसा कोई खास चेंज आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। सो ये था मेरा opinion इस डिवाइस के बारे में, और जल्द आपको मिल जाएगी इस डिवाइस की Unboxing इसी चैनल पे, तो फटाफट से करें चैनल को सब्सक्राइब ताकि आगे आने वाले वीडियोस को आप मिस ना करते। और साथ ही मेरा ये नया सेटअप कैसा लगा ये भी जरूर करें कमेंट।